Hi friend, welcome to PLC. C plus plus के इस वीडियो में हम लोग पॉलीमॉर्फिज्म के बारे में पढ़ेंगे। किसी भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का ये बेहद ही महत्वपूर्ण कंसेप्ट है पॉलीमॉर्फिज्म। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के कन-, अ, कुछ की कंसेप्ट है, उसमें आप देखे होंगे इनहेरिटेंस, पॉलीमॉर्फिज्म और भी कुछ और होते हैं। तो पॉलीमॉर्फिज्म कंसेप्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे स्टूडेंट को ये समझ में नहीं आता है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा आसान भाषा में बताने का, ताकि आपको समझ में आ जाए। तो कोई डेफिनेशन वगैरह मैंने नहीं लिखा है, मैं बोल के ही आपको समझा दूंगा। तो देखिए, दो वर्ड्स के मिलने से ये बनता है पोली और मॉर्फिज्म। पोली जो है, पोली का मतलब होता है मेनी, पोली का मतलब होता है मेनी, मॉर्फिज्म का मतलब होता है फॉर्म। मतलब क्या कि कोई एक चीज़ है जिसके अनेक रूप हैं तो उसे हम बोल सकते हैं पॉलीमॉर्फिज्म। कोई एक नाम से फंक्शन है, एक ही नाम से फंक्शन है कई सारे, तो वो कई सारे काम करेंगे ही, क्योंकि जाहिर सी बात है एक ही नाम से आपने कई सारे फंक्शन को बनाया है तो कई सारे काम करने के लिए बनाया होगा। एक ही काम करने के लिए कई सारे फंक्शन अपने ही आपने नहीं बनाया होगा। भले ही नाम आपने एक दे दिया किसी फंक्शन का, उसी नाम का इस्तेमाल करके दो चार और फंक्शन बना लिया आपने, तो वो दो चार जो आपने बनाया ना, दो चार काम करने के लिए ही बनाया होगा, डिफरेंट डिफरेंट काम करने के लिए ही बनाया होगा, भले ही नाम एक ही क्यों ना है। तो आप यहाँ पे बोल सकते हैं नाम एक है, काम अनेक है। नाम एक है, काम अनेक है। आप इसे ऐसे भी बोल सकते हैं कि एक ही चीज़ है जिसके कई रूप हैं। जैसे कि एक इंसान है, इंसान एक है, कई चेहरे हैं, हम लोग ऐसे बोलते हैं ना। एक आसान सा एग्जांपल देते हैं, जैसे कि एक कोई इंसान है, अ, जैसे कि आप लोग एक कैंडिडेट हैं जो जा रहे हैं एग्ज़ाम देने के लिए, BPSC TRE के लिए, तो आप अभी, अभी हो सकता है कहीं पढ़ने के लिए जा रहे हैं, तो वहाँ पे आप स्टूडेंट के तौर पे हैं। सुबह आप पढ़ने के लिए जा रहे हैं, वहाँ स्टूडेंट हैं। दोपहर में आप किसी को पढ़ाने जा रहे होंगे, वहाँ पे आप टीचर हो गए। शाम में आप अपने घर पे जा रहे होंगे तो ऐसे हो सकता है कि एक गार्जियन के तौर पे वहाँ पेश आते हों। किसी छोटे बच्चे अगर आपके होंगे तो वहाँ पे आप एक पेरेंट के तौर पे पेश आते होंगे। तो कहने का मतलब है इंसान तो यहाँ पे एक ही है, लेकिन समय समय पे उसका रूप बदल रहा है, वो अलग-अलग तरह से बिहेव कर रहा है। तो इसी चीज़ को तो पॉलीमॉर्फिज्म बोलते हैं ना। इसी चीज़ को क्या बोलते हैं, पॉलीमॉर्फिज्म। एक, एक ही चीज़ रहे लेकिन अनेक काम कर दे, अनेक काम कर दे। तो देखिए वही आसान भाषा में हम समझाने की कोशिश कर रहे थे, हो सकता है आप समझ गए होंगे, ठीक है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि आपका मोबाइल, जो आपका मोबाइल है, देखते हैं कितने डिवाइस का छुट्टी कर दिया, कैलकुलेटर, घड़ी, वॉकमैन, और जो भी होता है अब तो वीडियो वगैरह हम लोग इसी में देख लेते हैं, क्रिकेट मैच वगैरह इसी में देख रहे हैं। अब जितने डिवाइस का छुट्टी कर दिया तो समझ लीजिए उन सारे डिवाइस का काम ये अकेले करता होगा। तो एक मोबाइल को देख लीजिए कितना तगड़ा पॉलीमॉर्फिज्म का एग्जाम्पल है कि इसके कई रूप हैं। ये आपके लिए एक, एक गेम स्टेशन बन जाता है, ये आपके लिए एक टीवी बन जाता है, ये आपके लिए एक रेडियो बन जाता है, ये आपके लिए एक कैलकुलेटर बन जाता है। जैसा आप खोलते हैं उस तरह से रूप धारण कर लेता है। तो इसे आप बोल सकते हैं पॉलीमॉर्फिज्म। चलिए आगे बढ़ते हैं। पॉलीमॉर्फिज्म दो प्रकार का होता है, एक रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म, एक कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म। तो बस दो बातें आपको याद रखना है कि रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म का एग्जाम्पल कौन सा है और कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म का एग्जाम्पल कौन सा है। कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म आपको देखने को मिलेगा फंक्शन ओवरलोडिंग के दौरान और ऑपरेटर ओवरलोडिंग के दौरान। ऑपरेटर ओवरलोडिंग भले ही हमने नहीं पढ़ाया है, लेकिन आपने फंक्शन ओवरलोडिंग जरूर पढ़ा है। तो फंक्शन ओवरलोडिंग या एक कंस्ट्रक्टर ओवरलोडिंग बोल लीजिए, क्योंकि कंस्ट्रक्टर भी एक तरह का मेंबर फंक्शन ही है। तो फंक्शन ओवरलोडिंग अगर आप करते हैं तो वहाँ पे कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म देखने को मिलता है। वर्चुअल फंक्शन, वर्चुअल फंक्शन हम पढ़ेंगे इसी वीडियो में। वर्चुअल फंक्शन जब आप यूज करते हैं तो वहाँ पे रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म देखने को मिलता है। तो ये रन टाइम कंपाइल टाइम क्या है, थोड़ा सा समय लेके इस चीज़ को भी समझा देते हैं। जब आप फंक्शन ओवरलोडिंग करते हैं तो एक नाम से कई फंक्शन बनाते हैं, ठीक है। तो वो एक नाम से आप कई फंक्शन बनाते हैं, फिर अपने प्रोग्राम में उन फंक्शंस को यूज करते हैं। तो कब कौन सा फंक्शन कॉल होगा, कब कौन सा वाला फंक्शन को कॉल किया जाएगा, इन सब चीज़ों को डिसाइड कर लिया जाता है कंपाइल टाइम ही। कंपाइल टाइम ही ये सारा डिसाइड कर लिया जाता है कि कब कौन से फंक्शन को कॉल किया जाना है। रन टाइम में क्या होता है कि कंपाइल टाइम ये सब चीज़ डिसाइड नहीं होता है, रन टाइम डिसाइड होता है। मतलब प्रोग्राम जब आपका रन कर रहा है उस क्षण डिसाइड होता है कि कौन से फंक्शन को एक तरह से एग्जीक्यूट किया जाए, कौन से फंक्शन को छोड़ा जाए। तो जो काम रन टाइम डिसाइड किया जाए तो वो रन टाइम कहलाता है, जो काम कंपाइल टाइम डिसाइड किया जाए वो कंपाइल टाइम कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक छोटा सा कंसेप्ट है, इस चीज़ को भी देख लेते हैं। Pointer to derived class object, ये थोड़ा सा हम अपने तरफ से ये दे रहे हैं, ना भी देते तो भी काम चल जाता। हमें लगा कि हो सकता है इस पर कहीं क्वेश्चन बन जाए, पॉसिबिलिटी हो सकती है कुछ भी। तो देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है, pointer to derived class object. यहाँ पे देखना है कि कौन से क्लास के ऑब्जेक्ट कौन से क्लास के ऑब्जेक्ट को एक तरह से एक्सेस कर सकता है, कौन से क्लास के मेंबर्स को एक्सेस कर सकता है, वही चीज़ें हैं। इस डायग्राम से समझाते हैं आपको। देखिए हम पढ़ रहे हैं अब ये इनहेरिटेंस, इनहेरिटेंस जस्ट हमने पढ़ा। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक एग्जांपल बना लेते हैं इनहेरिटेंस का। सपोज कि ये ए क्लास है और ये बी क्लास है, ठीक है। और बी क्या कर रहा है, ए को इनहेरिट कर रहा है, तो आप इसे बोल सकते हैं ये बेस क्लास है और ये ड्राइव क्लास है। बी क्या है, डिराइव क्लास है, तो समझ लीजिए ड्राइव लिखा हुआ है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लिख रहा है कि बेस क्लास का पॉइंटर, बेस क्लास का पॉइंटर बेस क्लास के ऑब्जेक्ट को भी एक्सेस कर सकता है और ड्राइव क्लास के ऑब्जेक्ट को भी एक्सेस कर सकता है। जो बेस क्लास का पॉइंटर है, मतलब ये जो बेस क्लास का अगर आप पॉइंटर बनाते हैं कोई भी, तो इसके पास ये क्षमता है कि इसके ऑब्जेक्ट को भी एक्सेस कर सकता है और इसके ऑब्जेक्ट को भी एक्सेस कर सकता है, ठीक है। लेकिन अगर आप डिराइव क्लास के का पॉइंटर बनाते हैं, ड्राइव क्लास का पॉइंटर बनाते हैं, तो ये केवल ड्राइव क्लास के ऑब्जेक्ट को ही सपोर्ट कर पाएगा, बेस क्लास के ऑब्जेक्ट को सपोर्ट नहीं कर पाता है। बस इतना ही बातें हम समझाना चाहते थे आपको, तो इस चीज़ को थोड़ा सा माइंड मेकअप कर लीजिएगा। ड्राइव क्लास का पॉइंटर, ड्राइव क्लास का पॉइंटर केवल ड्राइव क्लास के ऑब्जेक्ट को ही सपोर्ट करता है, लेकिन बेस क्लास का अगर आप पॉइंटर बनाते हैं तो वो बेस क्लास के ऑब्जेक्ट को भी सपोर्ट कर लेगा और ड्राइव क्लास के ऑब्जेक्ट को भी सपोर्ट कर लेगा, ठीक है। इस पे एक अच्छा एग्जाम्पल भी हो सकता है, उसको रन करा के आपको दिखा भी सकते हैं, लेकिन उतना समय नहीं देना है यहाँ पे, तो तैयारी करना है, हम लोग थोड़ा फास्ट तैयारी करेंगे। हाँ, वर्चुअल फंक्शन को थोड़ा सा अच्छे से पढ़ेंगे डीप में, क्योंकि वर्चुअल फंक्शन से क्वेश्चन आता है और एक क्वेश्चन देखने को भी मिला था प्योर वर्चुअल फंक्शन से। तो वर्चुअल फंक्शन देख लेते हैं, फिर प्योर वर्चुअल फंक्शन भी हम लोग देख लेंगे। तो पहले समझते हैं कि वर्चुअल फंक्शन होता क्या है, ठीक है। ये वर्चुअल फंक्शन आपको इनहेरिटेंस में ही देखने को मिलता है, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं और आपको समझाते हैं। कह रहा है कि virtual functions of base classes must be redefined in the derived classes. देखिए वर्चुअल फंक्शन आखिर क्यों, क्यों लाया गया, किसी चीज़ का जब कारण पता चल जाएगा ना कि क्यों, तब तो वो कंसेप्ट क्लियर हो ही जाना है। तो यहाँ पे, यहाँ पे लिख रहा है रीडिफाइन की बात कर रहा है, तो थोड़ा सा हम पीछे जाते हैं। फंक्शन ओवरराइडिंग हम आपको पढ़ाए थे, फंक्शन ओवरराइडिंग पढ़ाए थे इससे पिछले वाले वीडियो में। तो फंक्शन ओवरराइडिंग में होता क्या है कि अगर कोई, अगर आप फंक्शन बनाए हैं जो बेस क्लास में है और उसी नाम का अगर फंक्शन आप ड्राइव क्लास में भी बना देते हैं, तो ड्राइव क्लास वाला क्या करता है, बेस क्लास वाला को एक तरह से ओवरराइड कर देता है। मतलब कि बेस क्लास वाला फंक्शन कभी कॉल में आएगा ही नहीं, बार बार ड्राइव क्लास वाला फंक्शन ही कॉल में आएगा। इसी चीज़ को बोलते हैं ओवरराइडिंग, ठीक है। अब बात हो रही है कि <clears throat> ओवरराइडिंग आप कर भी सकते हैं, आप नहीं भी कर सकते। देखिए ओवरराइडिंग आप कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। यह कभी-कभी गलती से भी ओवरराइडिंग हो सकता है, लेकिन कभी-कभी जानबूझ के भी ओवरराइडिंग हम लोग करते हैं। ये कर भी सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। लेकिन अगर आप कुछ ऐसा चाहते हैं कि नहीं ओवरराइडिंग कंपलसरी ही हो जाए, ओवर ओवरराइडिंग कंपल्सरी करना चाहते हैं आप, तो जाहिर सी बात है जो बेस क्लास का जो फंक्शन होगा उसको ड्राइव क्लास में रीडिफाइन करना होगा। बेस क्लास के फंक्शन को आपको ड्राइव क्लास में रीडिफाइन करना होगा। अगर कोई रीडिफाइन नहीं करता है तो कुछ एरर आ जाए, तभी ना हम बोलेंगे कि हाँ हमने मजबूर कर दिया कि रीडिफाइन करना है। तो यही चीज़ मजबूर करने के लिए ही हम लोग क्या करते हैं, बेस क्लास के फंक्शन को वर्चुअल फंक्शन बना देते हैं। जैसे आप वर्चुअल फंक्शन बना दीजिएगा तो यहाँ पे वो जो बेस क्लास का जो फंक्शन है अब जो वर्चुअल फंक्शन कहलाएगा, तो उस वर्चुअल फंक्शन को आपको मस्ट हो जाएगा रीडिफाइन करना। रीडिफाइन करना मस्ट हो जाएगा कि हर हाल में आपको रीडिफाइन करना है। तो रीडिफाइन कहाँ करना है, ड्राइव क्लास में। जाहिर सी बात है आप बेस क्लास को इनहेरिट कर रहे हैं तो ड्राइव क्लास की जिम्मेदारी बनेगी कि उसको रीडिफाइन करे। और ड्राइव क्लास एक भी हो सकता है, अनेक भी हो सकता है। जब अनेक ड्राइव क्लास होगा तो उन सब में रीडिफाइन किया जाएगा। तो आपको हो सकता है समझ में आ गया हो, I hope आपको समझ में आ गया हो कि वर्चुअल फंक्शन बना के हम लोग ओवरराइडिंग को कंपलसरी कर देते हैं, ओवरराइडिंग को कंपलसरी कर देते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Virtual function can only be member function and should not be static. ये लाइन याद कर लीजिएगा, वर्चुअल फंक्शन स्टैटिक नहीं हो सकता है और वर्चुअल फंक्शन हमेशा मेंबर फंक्शन ही होगा। ठीक है, वर्चुअल फंक्शन मेंबर फंक्शन होगा, ये तो जाहिर एकदम क्लियर हो जा रहा है कि एक किसी ना किसी क्लास के अंदर ही रहेगा तो मेंबर फंक्शन तो हो ही जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, may be declared as friend for another classes, और इसको फ्रेंड क्लास भी बना सकते हैं, इसको फ्रेंड क्लास के तौर पे भी आप डिक्लेयर कर सकते हैं वर्चुअल फंक्शन को। Object pointer can access, pointer type अगर कोई ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो वो वर्चुअल फंक्शन को एक्सेस कर सकता है। ठीक है, वर्चुअल फंक्शन को क्या कर सकता है, वो एक्सेस कर सकता है। ठीक है, ये वाला लाइन हो सकता है आपको समझ में नहीं आया, लेकिन थोड़ा सा मैं समय लेकर समझा दूं। देखिए अभी हमने क्या बात किया कि वर्चुअल फंक्शन हम लोग बना के ओवरराइडिंग कंपलसरी कर देते हैं। ओवरराइडिंग क्या करते हैं, कंपलसरी कर देते हैं। तो आप वर्चुअल फंक्शन यहाँ पे बना रहे हैं तो जाहिर सी बात है फिर आप यहाँ पे क्या कीजिएगा, रीडिफाइन कीजिएगा। जब आप रीडिफाइन कर दीजिएगा तो ये तो ओवरराइडिंग हो गया। तो आप जब भी उस फंक्शन को कॉल कीजिएगा तो यही फंक्शन कॉल होगा। आप, आप इस फंक्शन तक नहीं पहुंच पाएगा। क्यों नहीं पहुंच पाएगा? क्योंकि आपने ओवरराइडिंग कर दिया। आपने ओवरराइडिंग कर दिया तो हर बार यही फंक्शन कॉल होगा, हर बार यही फंक्शन कॉल होगा। लेकिन आप चाह रहे हैं कि नहीं, हमको वर्चुअल फंक्शन को कॉल करना है, आप एकदम जिद पर पड़ गए कि वर्चुअल फंक्शन को कॉल करना है। हाँ, तो एक तरीका है कि आप वर्चुअल फंक्शन तक पहुंच सकते हैं। वो कैसे पहुंच सकते हैं?
पॉइंटर टाइप ऑब्जेक्ट बना के आप पहुँच सकते हैं। तो उस क्रम में, मतलब उस समय आपको ये वाला, ये वाला कंसेप्ट काम करेगा, उस समय ये वाला कंसेप्ट काम करेगा। बेस क्लास का, बेस क्लास का पॉइंटर बनाइएगा और बेस क्लास के पॉइंटर बनाने से क्या होगा कि आप बेस क्लास के ऑब्जेक्ट को भी एक्सेस कर ही सकते हैं, ड्राइव क्लास के ऑब्जेक्ट को भी एक्सेस कर ही सकते हैं। तो इस तरह से आप क्या कीजिएगा, वर्चुअल फंक्शन को भी एक्सेस कर पाइएगा। ठीक है, ये सारी बातें मैंने बोल के समझा दिया, इसको अगर करके दिखाते तो टाइम ज़्यादा लगता। ठीक है, और आप मेरे, अ, सी प्लस प्लस का जो प्ले लिस्ट चेक कीजिएगा जिसमें मैंने डिटेल में पढ़ाया है, वहाँ पे एकदम एग्जाम्पल आपको उस तरह से देकर मैंने समझाया, समझाया है। आप चाहें तो जाकर देख सकते हैं। स्पेशल जो प्लेलिस्ट है वो कोई टीआरई का प्लेलिस्ट नहीं है, वो इसी तरह प्लेलिस्ट है, बस सीखने के लिए, सी प्लस प्लस सीखने के लिए। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, constructor can not declared as virtual. Constructor को वर्चुअल की तरह डिक्लेयर नहीं कर सकते हैं, लेकिन डिस्ट्रक्टर को हम वर्चुअल की तरह डिक्लेयर कर सकते हैं। ये सारे टॉपिक, ये जितने भी पॉइंट मैं, अ, गिना रहा हूँ, इसको आप याद कर लीजिएगा, क्योंकि बीपीएससी का क्वेश्चन कंसेप्ट पे आता है, यहीं से उठा के दे देगा, दो तीन इसी में से दे देगा, बोलेगा इनमें से कौन गलत है, वर्चुअल फंक्शन के, अ, संदर्भ में कौन गलत स्टेटमेंट है। तो इस तरह से आपको, अ, हर चीज़ क्लियर होना जरूरी है। Must be defined in public section. Virtual function हमेशा पब्लिक सेक्शन में ही डिफाइन होता है, प्राइवेट सेक्शन में नहीं। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे एग्जांपल है, वर्चुअल फंक्शन बनाते कैसे हैं वो देख लीजिए। देखिए, अ, यहाँ पे एक क्लास है जिसका नाम है फर्स्ट। फर्स्ट क्लास के अंदर आप अगर देख रहे हैं तो ये तो एक हो गया मेंबर वेरिएबल और ये हो गया आपका कंस्ट्रक्टर। यहाँ पे एक आपको फंक्शन दिख रहा है जिसका नाम है डिस्प्ले और इसके पहले वर्चुअल कीवर्ड लगा है। तो ये डिस्प्ले जो फंक्शन है ना, ये हो गया वर्चुअल फंक्शन, क्योंकि इसके पहले वर्चुअल कीवर्ड आप लगा दिए हैं। तो वर्चुअल एक कीवर्ड है जिसको लगा के हम कोई फंक्शन को वर्चुअल फंक्शन बना सकते हैं। अब जैसे ये डिस्प्ले वर्चुअल फंक्शन हो गया तो ये कंपलसरी हो जाता है कि आप इसे रीडिफाइन कीजिए उस क्लास में जिस क्लास में आ, इस क्लास को इनहेरिट किया गया। ठीक है, जैसे सेकंड क्लास है, सेकंड क्लास क्या कर रहा है, फर्स्ट क्लास को इनहेरिट कर रहा है, तो सेकंड क्लास की जिम्मेदारी है कि फिर से इसको रीडिफाइन करें। रीडिफाइन करने का मतलब है कि इसी नाम को यूज करके एक फंक्शन बनाए, इसी नाम को यूज करके एक फंक्शन बनाए और फंक्शन का कोड कुछ भी हो सकता है, यही कहलाएगा रीडिफाइन। और ये चीज़ को ध्यान रखिएगा, अगर यहाँ पे कोई आर्गुमेंट होता तो सेम वही आर्गुमेंट यहाँ पे देना पड़ता, मतलब जो पैरामीटर यहाँ पे होता वही पैरामीटर यहाँ भी देना पड़ता। अगर ऐसा नहीं कीजिएगा तो फिर ओवरराइडिंग हो ही नहीं पाएगा, तब तो वो ओवरलोडिंग के कंसेप्ट में चला जाएगा और ओवरलोडिंग के कंसेप्ट में जाएगा तो वो वर्चुअल के खिलाफ हो जाएगा। वर्चुअल फंक्शन कहता है कि हमको ओवरराइड करो। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे, यहाँ पे एक चीज़ देख लीजिए थोड़ा सा, डिस्प्ले जो फंक्शन है यही डिस्प्ले फंक्शन यहाँ पे भी बना दिया गया, इसके अंदर भी एक कोड लिख दिया गया, ठीक है। अब आप इसको एक्सेस, अब यहाँ पे मेन फंक्शन नहीं बनाया गया है, मेन फंक्शन आप बना सकते हैं। मेन फंक्शन बनाने, मेन फंक्शन में आप क्या कर सकते हैं, इस फंक्शन को कॉल कर सकते हैं सेकेंड क्लास का ऑब्जेक्ट बनाकर, ठीक है, या पॉइंटर टाइप ऑब्जेक्ट बना सकते हैं फर्स्ट क्लास का, और उसके थ्रू आप इसे भी एक्सेस कर सकते हैं और साथ में इसे भी एक्सेस कर सकते हैं, क्योंकि पॉइंटर टाइप ऑब्जेक्ट एक्सेस कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे बस इतना ध्यान रखिएगा कि वर्चुअल फंक्शन कैसे बनाते हैं, ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो एक चीज़ ध्यान में रखिए, थोड़ा सा एक बात और मैं बता देता हूँ, प्योर वर्चुअल फंक्शन पढ़ाने से पहले इस बात को बता देता हूँ। देखिए वर्चुअल फंक्शन जब आप बना रहे हैं तो आपके मन में थोड़ा सा ये, ये मन में बात आएगा कि वर्चुअल फंक्शन को जब हमें रीडिफाइन करना ही है, वर्चुअल फंक्शन को जब हमें रीडिफाइन करना ही है तो इसमें ये फालतू का कोड क्यों लिखना। मतलब कि वर्चुअल फंक्शन, ये तो वर्चुअल फंक्शन बोलता ही है कि हमको रीडिफाइन करो, तो फिर ये कोड तो फालतू का हो गया, ठीक है। वर्चुअल फंक्शन का कोड ये, ये जो बॉडी है ये यूजलेस है, ये बॉडी क्या है, यूजलेस है, और most of time body useless ही होता है, कोई वर्चुअल फंक्शन को एक्सेस नहीं कर सकता है, ठीक है। करने का एक तरीका है लेकिन उसको भी कोई यूज नहीं करता है, तो आप बोल सकते हैं वर्चुअल फंक्शन यूजलेस फंक्शन पूरी तरह से होता है। वर्चुअल फंक्शन को तो रीडिफाइन करके हम लोग इस्तेमाल करते ही हैं। तो फिर वहीं आगे चल के एक बनाया गया pure virtual function. Pure virtual function क्या कहता है कि देखो भाई मेरा बॉडी वॉडी मत बनाना। तो प्योर वर्चुअल फंक्शन बिना बॉडी का होता है। प्योर वर्चुअल फंक्शन क्या होता है, बिना बॉडी का होता है। तो प्योर वर्चुअल फंक्शन में बॉडी नहीं होता है, तो प्योर वर्चुअल फंक्शन को हमको रीडिफाइन करना पड़ता है दूसरे क्लास में, ठीक है। तो ये अच्छा बात है, बॉडी यहाँ से हटा दिया गया, ठीक है। तो चलिए प्योर वर्चुअल फंक्शन पे आते हैं। तो प्योर वर्चुअल फंक्शन को डू नथिंग फंक्शन भी बोलते हैं, ये फंक्शन है, ठीक है। डू नथिंग फंक्शन बोलते हैं, मतलब प्योर वर्चुअल फंक्शन कुछ नहीं करता है, बॉडी ही नहीं है इसके पास, तो ये करेगा क्या, कुछ नहीं करेगा। डमी फंक्शन भी इसे हम बोलते हैं, इसे डमी फंक्शन भी बोलते हैं। Pure pure virtual functions are defined with null body, बिना किसी बॉडी को हम इसको डिफाइन करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आगे आते हैं, कह रहा है कि after declaration of pure virtual function in a class the class becomes abstract class. ये वाला लाइन एकदम आप रट जाइएगा क्योंकि यही क्वेश्चन के तौर पे आ गया था BPSC TRE 1 में। वहाँ पे बोला गया था एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन बनाने के लिए हमें क्या करना होता है, तो फंक्शन के एब्स्ट्रैक्ट, सॉरी, एब्स्ट्रैक्ट क्लास बनाने के लिए हमें क्या करना होता है, तो एब्स्ट्रैक्ट क्लास बनाने के लिए हमें एब्स्ट्रैक्ट क्लास बनाने के लिए हमें क्लास के अंदर एक प्योर वर्चुअल फंक्शन बना देना होता है। जब किसी क्लास के अंदर आप एक भी प्योर वर्चुअल फंक्शन बना देते हैं तो वो क्लास एब्स्ट्रैक्ट क्लास हो जाता है। तो एब्स्ट्रैक्ट क्लास का नेचर ये होता है कि तब आप उसका ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते हैं। एब्स्ट्रैक्ट क्लास का ऑब्जेक्ट आप नहीं बना सकते हैं। एब्स्ट्रैक्ट क्लास के अंदर का कोई भी फीचर है, कोई भी मेंबर है, उसको अगर यूज करना चाहते हैं तो उसे आपको पहले इनहेरिटेंस करना होता है दूसरे किसी क्लास के मदद से, और फिर उस क्लास का आप ऑब्जेक्ट बनाइए तो उस ऑब्जेक्ट के सहारे एब्स्ट्रैक्ट क्लास के जो भी प्रॉपर्टी है उसको आप यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो एब्स्ट्रैक्ट क्लास बनाने के लिए आपको क्या करना होता है, उसके अंदर एक प्योर वर्चुअल फंक्शन बना देना होता है। ठीक है, चलिए प्योर वर्चुअल बनाने के लिए आपको ये सिंटेक्स फॉलो करना होता है। देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक एकदम वर्चुअल फंक्शन की तरह है कि नहीं, वर्चुअल फंक्शन की तरह ही है। हाँ, इसके पहले इसके आगे इक्वल टू लगा के जीरो असाइन कर दिया जाता है। इसका मतलब ये नहीं होता है कि प्योर वर्चुअल फंक्शन में हम जीरो असाइन कर रहे हैं, ये एक सिंबॉलिक नोटेशन है कि ये बताता है कंपाइलर को कि देखो ये प्योर वर्चुअल फंक्शन है, ये कोई वर्चुअल फंक्शन नहीं है। इक्वल टू जीरो बताता है कंप्यूटर को कि ये फंक्शन क्या है, प्योर वर्चुअल फंक्शन है। तो आइए ऊपर वाला जो फंक्शन है इसको हम लोग प्योर वर्चुअल फंक्शन बनाते हैं। तो थोड़ा सा समय दीजिए, मैं इसे मिटाता हूँ। चलिए मैं इसे मिटाता हूँ, थोड़ा सा मैं क्या किया, इसे साफ कर दिया। चलिए इधर भी थोड़ा सा साफ कर ही लेते हैं। ठीक है, इधर भी हम थोड़ा सा साफ कर लेते हैं, ये कर दिए हमने साफ। चलिए अब देखिए, अब ये जो वर्चुअल फंक्शन है इसको हमें बनाना है प्योर वर्चुअल फंक्शन। तो ये लाइनिंग को थोड़ी देर के लिए हम हटा देते हैं। तो प्योर वर्चुअल फंक्शन बनाना है तो क्या करना होगा, हमें यहाँ पे इक्वल टू लगा के जीरो कर देना होगा। अब ये हो गया प्योर वर्चुअल फंक्शन। और प्योर वर्चुअल फंक्शन का तो कोई बॉडी होता नहीं है, तो आपको ये बॉडी हटा देना होगा। चलिए यहाँ से बॉडी हट गया। तो अब ये वाला जो कोड है, इस कोड को आप इस फंक्शन के अंदर डाल दीजिए, तो आपके प्रोग्राम पे कोई इफेक्ट नहीं आएगा। यहाँ पे फिर लिख दीजिए सी आउट और यहाँ पे कर दीजिए बी इक्वल टू और फिर ये बी। चलिए हो गया। तो ये हो गया प्योर वर्चुअल फंक्शन। और ये जो अब क्लास हो गया, ये क्लास एब्स्ट्रैक्ट क्लास कहलाएगा। ठीक है, ये जो फर्स्ट क्लास है ना, अब इसका नेचर हो गया एब्स्ट्रैक्ट। अब फर्स्ट क्लास का आप ऑब्जेक्ट बना ही नहीं सकते हैं, जब बनाना होगा तो आपको सेकंड क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना होगा। ठीक है, क्योंकि सेकंड क्लास फर्स्ट क्लास को इनहेरिट किया है, तो सेकंड क्लास का ऑब्जेक्ट आप बना सकते हैं। तो सेकंड क्लास को आप बोलेंगे कंक्रीट क्लास। नॉर्मल जो क्लास होता है ना, जिसका हम लोग ऑब्जेक्ट बना सकते हैं, तो उसे हम बोलते हैं कंक्रीट क्लास। और जिसका ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते उसे हम लोग बोलते हैं क्या, उसे हम लोग बोलते हैं एब्स्ट्रैक्ट क्लास। ठीक है, तो बस इतना ही इस वीडियो में रखते हैं। वीडियो भी काफ़ी लंबा हो गया और बहुत यूजफुल वीडियो है। एक बार में समझ में नहीं आया तो फिर दोबारा कोशिश कीजिएगा देखने का, हर चीज़ समझ में आ जाएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, देखने के लिए धन्यवाद।